Welcome to Edneet. Hello friends, आज हम बनाएंगे जम्मू की ट्रेडिशनल डिश मैरी। इसे आप दही वाली खिचड़ी भी कह सकते हैं। मैरी बनाने के लिए मैंने डेढ़ cup बासमती चावल धोने के बाद आधे घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिए थे। अब उसका पानी निकाल लिया है। डेढ़ cup दही लिया है, यानी कि मैंने जितने चावल लिए हैं उतना ही दही लिया है। एक चम्मच मेथी दाना, स्वादानुसार हरी मिर्च बारीक काट कर, स्वादानुसार नमक मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच लिया है, आधा चम्मच हल्दी। इसके अलावा ये मैंने सरसों के दाने लिए हैं आधा चम्मच और आधा चम्मच जीरा लिया है। ये दोनों चीज़ें ऑप्शनल हैं, आप चाहें तो डालें, नहीं चाहें तो ना डालें। कुकर में एक टेबलस्पून सरसों का तेल अच्छा गरम कर लिया है। अब हम इसमें एक चम्मच मेथी, आधा चम्मच सरसों दाना और आधा चम्मच जीरा डालकर भून लेंगे। फ्लेम को मैंने लो रखा हुआ है। तीनों चीज़ों के चटक जाने पर इसमें हम हरी मिर्च डाल लेंगे। हरी मिर्च को बारीक काट कर डालना है। मैंने यहाँ पर एक डाली है, आप अपने स्वादानुसार ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें ये चावल डालकर भून लेंगे। लो फ्लेम पर हम चावलों को तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी डाल लेंगे। अब मैं इसमें ये फेंटा हुआ दही डाल रही हूँ। मैंने यहाँ पर डेढ़ cup दही लिया है। जितने चावल लिए हैं उतना ही मैंने दही लिया है। आप चाहें तो इसमें डेढ़ cup की जगह एक cup दही भी यूज़ कर सकते हैं। दही डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। हम इसे लो फ्लेम पर ही पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। अब हमें इसमें डालना है पानी। मैं यहाँ पर पाँच cup पानी डाल रही हूँ। इसमें स्वादानुसार नमक डाल लें। मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच डाला है। अब हम कुकर का ढक्कन लगाकर हाई फ्लेम पर एक विसल आने देंगे और उसके बाद लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए इसे पका लेंगे।
कुकर खुल गया है, अब हम एक बार मैरी को मिक्स कर लेंगे। दही वाली ये खिचड़ी बनाने के लिए हमें चावल की मात्रा से पानी व दही की मात्रा चार से पाँच गुना रखनी है। मैंने यहाँ पर डेढ़ कप चावल के लिए पाँच कप पानी व डेढ़ कप दही का इस्तेमाल किया है। अगर आप मैरी को थोड़ा पतला रखना चाहें तो आप इसमें पानी का अमाउंट बढ़ा सकते हैं।
ये ट्रेडिशनल डोगरी डिश आप बहुत ही इजीली बना पाएंगे और इसका टेस्ट भी आपको बहुत ही पसंद आएगा। आप इसे ट्राई करें और कमेंट करें कि ये आपको कैसी लगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक व शेयर करें।
Thanks for watching.